मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. शुरुआत करते हैं TOP5 खबरों की। मुंबई के मुलुंड इलाके से दिल को झकझोर देने वाली घटना सामने आई है। यहां पर एक महिला ने अपनी 40 दिन की बच्ची को उठाकर 14वीं मंजिल से की बालकनी से नीचे फेंक दिया है। आनन फानन में बच्ची को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया है। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने महिला के खिलाफ बच्ची की हत्या का केस दर्ज कर लिया है। हालांकि अभी तक बताया जा रहा है कि महिला को गिरफ्तार नहीं किया गया है। मुंबई के कल्याण में विट्ठलवाड़ी रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ जवान की सतर्कता से महिला की जान बच गई है। विट्ठलवाड़ी रेलवे स्टेशन पर एक महिला चलती ट्रेन में चढ़ने की कोशिश कर रही थी और उसी समय उसका संतुलन बिगड़ने से वो प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच में जो जगह थी उसमें गिर गई। महिला को ट्रेन घसीटते ले जा रही थी, लेकिन जीआरपी जवान की सतर्कता से महिला की जान बच गई है। 30 साल की नजमी शेख नाम की महिला और उसकी 9 साल की, अ, बेटी खलीफा रेलवे स्टेशन पर आई थी। दोनों अंबरनाथ की ओर जाने वाली ट्रेन पकड़ना चाहती थी। मुंबई के दादर इलाके में स्थित एक 12 मंजिला इमारत में आग लग गई है। रेन ट्री नाम की बिल्डिंग में आग लगने की सूचना पर फायर ब्रिगेड की टीम भी पहुंच गई है। मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पा लिया है। इस घटना में एक 60 वर्षीय बुजुर्ग की मौत हो गई है। मामला आगरा फतेहपुर सीकरी का है, जहां खेत में मजदूरी करने गई 65 साल की बुजुर्ग महिला को 3 लोगों ने हवस का शिकार बनाकर उसे मौत की नींद सुला दिया है। इस मामले में गांव के ही तेजपाल और उसके रिश्तेदार सहित 3 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया है। यूपी के नोएडा में 6 साल की बच्ची से रेप का आरोपी सौरभ पुलिस इनकाउंटर में घायल हो गया है। उसके पैर में गोली लगी है। उसे अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। आरोपी सौरभ के खिलाफ थाना सेक्टर 39 में पॉक्सो के तहत एफआईआर दर्ज किया गया है।